अगर आपको मेडिकल प्रॉब्लम है क्या फिर आप ये समझी नहीं पा रहे हैं कि सर्दी में ट्राविल के दौरान आपको क्या साफधानी रखनी चाहिए तो आपकी प्रॉब्लम आगे सुलचाने वाली हो पर पहले अगर आप अगर आप इंटरनाशनल विजिट का सोच रहे हैं तो आप ऑस्ट्रेलिया के सिड्नी शेहर में जरूर जाएं खुबसूरती का मज़ा ले सकते हैं यहां जाकर आप यहां ऑस्ट्रेलियन म्यूजियम है रॉयल बॉटानिक गार्डन है बॉंटी बीच है निलसन पार्क के अल सकते हैं जो आपको जरा भी बोर नहीं होने देंगे इन जगाओं पर घूमने जाते हैं तो आपका सारा स्ट्रेस कायब हो जाएगा अगर आप इंटरनाशनल ट्रावल के साथ बजट ट्रावल चाहते हैं तो यह घूमने के लिए सबसे इंट्रेस्टिंग जगा है मलेशिय क्योंकि यहाँ पर आप जैसा चाहें वैसा नजारा आपको दिखेगा जी हाँ इसकी कैपिटल है कौलालंपूर यहाँ पर आप पेट्रुनस टावर या फिर आप एक आलिशान बिल्डिंग और शॉपिंग मॉल को भी देख सकते हैं आपको अगर यह चीजे देखना मिलता है मलेशिया की हैंड मेड चॉकलेट और साथ-साथ चीली चॉकलेट बहुत फेमस हैं चॉकलेट अगर आप खाते हैं तो इसे बालों का जढ़ना हाट से जुड़ी परिशानी खांसी की परिशानी और डिप्रेशन दूर हो जाता है एक और इंटरनाशनल डेस्टिने हैं कि सारी जगा गूमने के लिए बहुत अच्छी हैं अगर आप बच्चों के साथ जाएंगे तो लंडन के ZSL जू में जरूर जाएं यहां का मौसम आपको देहत पसंद आएगा और इस मौसम का आपकी सेहत पर भी कोई नुकसान नहीं होगा आपको को गाना याद है थंडे थंडे पानी से नहाना चाहिए ये गाना आपकी सेहत के लिए बिल्कुल ठीक है फिट बैठता है सर्दी में थंडे पानी से नहाने से आपको ड़रा नहीं रही हूं धरिये मत लेकिन सर्दियों में नहाना जरूर है इसके क्या फाइदे हैं जो सुबह स्कूल जाना होता है तो आना कानी करते हैं आपको हैरान करने वाली जानकारी आगे दोंगी लेकिन पहले सर्दी में जब भी घुमने जाएं तो क्या करें? क्या साफधानियां आपको देनी है? ये बताती हैं कपड़े पहनने में आपको लापरवाही बिल्कुल नहीं करनी है कई बार ऐसा होता है कि सर्दी कम हो रही है तो गरम कपड़े पहन नहीं रहे हैं या फिर आप अगर अपने सिर, हाथ और पैरों को कवर नहीं कर रहे हैं तो इन चीजों का खास ख्याल आपको रखना है क्योंकि सिर, पैर, नोज, चेस्ट और कान से ही ठंड जो है शरीर में पहुँचती है और परिशानी खड़ी करती है अपने बैग में जादा तर गर्म कपड़े ही रखे असेसरी जैसे गलव्स, स्काफ, हैट अपने साथ जरूर रखे कपड़े पहने से पहले अच्छी क्वालिटी का गर्म इनर आपको जरूर पहना चाहिए अच्छा आपको पता है कि ठंड में जो है बूख बढ़ जाती है लेकिन कुछ भी खाएं तो सोच समझ कर खाएं ठंडी चीज़ें जैसे आईस क्रीम, धही पूरी तरह से अवोइट करें सर्दियों में मेथी दाने रोज यूज करें इससे अस्थमा, जॉइंस में प्रॉब्लम, एसिडिटी, काफ ये सारी बिमारियां आपसे दूर रहती है मेथी दाना, खाना और इसको डूनेट करना आपकी स्ट्रेस वाल्यू को कम करता है आगे आपको वो ब्यूटि टिप्स बताने वाली हूँ जिने अपनाने से, आपके हजबन आपसे दूर नहीं रह पाएंगे आपके और खीचे चले आएंगे लेकिन इससे पहले आपको बताती हूँ कि सर्दियों में नहाने से फाइदा क्या है ये हैरान करने वाली जानकारी जानी है ये बात हैं आपको बच्चों को जरूर बतानी है क्योंकि सर्दियों में नहाने से बच्चे बच्चते हैं जबकि इस मौसम में अगर आप ल्यूक वाम पानी से नहाते हैं तो आपको क्या फाइदे हैं चलिए जानते हैं सर्दियों में गुन-गुने पानी से रोज नहाना चाहिए अगर आप बिल्कुल गरम पानी से नहाते हैं तो आपकी स्किन ड्राइ हो जाएगी और जल्दी रिंकल्स पढ़ेंगे लेकिन अगर आप वार्म वाटर से नहाते हैं खुली हवा में ना घुमें इससे बुखार, निमोनिया और खासी तक हो सकती है इससे पहले कि हम आगे बढ़ें आज की दूसरी बड़ी प्राबलम और उसका सिंपल सिल्यूशन ले लेते हैं जब आप ट्रावल करते हैं खास तोर पर माउंटिंस के आसपास तो वामिटिंग होती है ऐसे में आपको क्या ध्यान रखना है आपको घर से अधरक की चाय पी करने करना है इसके साथ साथ अगर उल्टी आपको महसूस हो रही है तो थोड़ा सा अधरक का टुकड़ा चबा लीजे आप उधीने की लीव्स खाते हैं तो इससे भी आपको रिलीफ मिलता है और अगर आप चाहें तो सिर्का और कारा नमक लिख कर लीजे इससे उल्टी बंद हो जाएगी उल्टी रोकने का एक और आसान तरीका ये है कि थोड़ी सी बर्फ मुँ में रख लीजे उल्टी बंद आप जानते हैं ट्रावलिंग से जुड़ी तीसरी बड़ी प्राबलम और उसका इजी सिलिविशन अगर आप ट्रावल करते हैं और ट्रावलिंग के दौरान आपको चक्कर आते हैं तो ऐसे में क्या करें आप ट्रावलिंग के दौरान जादा ठक जाते हैं या स्ट्रेस लेते हैं इस वज़े से चकर आते हैं तो आँखों के सामने अंधिरा आने लगता है और सभी चीजे घूमती भी दिखाई देती हैं ऐसे में दो लॉंग को दो कप पानी में उबाल कर पानी पी लीजे या घर से ही लेकर निकलिए अगर ये frequent problem है तो कच्ची पिसी हल्दी अपने forehead पर लगाने से भी आपको चक्कर आने बंद हो जाते हैं अगर आप traveling से घर वापस ना लोटे और रास्ते में आपको problem हो जाए तो प्यास ले ले इसे कात कर सूंग लीजे आपको चक्कर आने बंद हो जाएंगे आज तो हमने बात करी traveling की लेकिन कल बात करते हैं आपकी और problems की कल हम बात करेंगे जल्दी शादी के तरीकों की आपको बताऊंगी खास दल्ये की हैरान करने वाली जानकारी और अगर आपके चेहरे और नेक के complexion में फर्क है तो कल बताऊंगी ये कैसे हो सकता है बिल्कुल ठीक तो कल धेल सारी और बाते करेंगे ये तो छूटी छूटी चीज़े हैं जो बताएंगे कल और भी चीज़े बताऊंगी तो अपना टाइम फालतों की चीज़ों में ना वेस करकर अपनी life अपनी knowledge को बढ़ाईए